हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं ये डिज़ाइन लेकर आई हूँ जो बहुत ही इजी है बनाने में और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो चलिए इसको मैं बताती हूँ कि कैसे बनेगा। ये वाइट कलर का पीस है जिसकी विड्थ भी 4 है और लेंथ भी 4 ही है। तो ये हमको वाइट कलर का 4 पीस चाहिए एक ब्लॉक बनाने के लिए, और इसमें कभी 5 पीस चाहिए। 1 2 3, ये 4 पीस है और ये एक मैं आपको बताऊंगी कि ऐसा कैसे बनता है। तो इसको बनाने के लिए ये 2.5 इंच है, ये वाइट और रेड भी आप अपने हिसाब से कलर चूज कर सकते हैं। तो इसके लिए हमको बीच में लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा,
मैंने कल ही ये स्पॉन्ज केक बनाया था। नोबिता, क्या तुम इसे 3 हिस्सों में काट सकते हो?
इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक, और दोनों साइड हम सिलाई करेंगे इस पर रखकर। दोनों साइड इसका इधर और इधर सिलाई करेंगे। सिलाई करने के बाद इसको कट करेंगे तो ये हमारा पीस ऐसा बनेगा, ऐसे। तो चलिए इसको सिलकर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा सिलने के बाद ये इस तरह से हाफ ट्रायंगल में बन जाएगा। ये देखिए, दोनों साइड सिलाई करने के बाद इसको कट करेंगे। अब हम इसको इस तरह से जोड़ेंगे इसको। तो इसको सिलेंगे तो हमारा ऐसा पीस बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसको हम सिल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये पीस बन गया है। तो हमको 5 पीस ऐसा चाहिए, वो भी 4 इंच इसकी लंबाई हो और 4 इंच ही सिलने के बाद इसकी चौड़ाई हो।
तो हम इसको एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर देंगे। पहले ये ब्लॉक, फिर ये प्लेन वाला कपड़ा लगेगा, लेकिन हमारा ये एक ही डायरेक्शन में जाना चाहिए ये डिज़ाइन।
तो तुम्हारे पैर में छेद हो जाएगा।
ये हमारा ऐसा ब्लॉक बनेगा। तो एक दूसरे के साथ हम इसको ज्वाइन करेंगे। इस देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये ब्लॉक बनकर रेडी हो गया। ये मेजरमेंट में 11 इंच आया है, चारों साइड से ये 11 इंच आया है। ये इसी के बराबर हम वाइट कलर का पीस लेंगे। ये भी 11 इंच ही है। जब हम इसको ज्वाइन करेंगे तो पहले हमारा ये ब्लॉक लगेगा, इसके ऊपर ये ब्लॉक लगेगा, फिर इसके ऊपर ये वाला ब्लॉक लगेगा। इसी तरह से हमारा ये दो ब्लॉक से ही बड़ा सा बेडशीट बन जाएगा। देखिए, पहले हमारा ये वाला ब्लॉक लगेगा, फिर वाइट कलर का पीस लगेगा, फिर इसके ऊपर वो वाला ब्लॉक लगेगा। इसी तरह से हमारा एक बड़ा सा बेडशीट बन जाएगा। आप बच्चों का बेडशीट बनाइए या फिर बड़ों का, सिंगल डबल कुछ भी बनाइए, ऐसे ही बनेगा। आप कुशन कवर अगर बनाना चाहते हैं तो ये एक पीस लेकर इसके चारों साइड हम पट्टी लगाकर वाइट या रेड कलर जो भी इसमें कलर है बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि ये ब्लॉग आपको कैसा लगा। अल्लाह हाफिज़।